लो स्टूडेंट्स आज हम टिक्नोमेट्रिक इनक्वेशन जो कि कलासी लेंट का बहुत इंपोर्टेंट टोपिक है उसकी कुछ प्रॉब्लम्स करने जा रहे हैं फर्स्ट प्रॉब्लम में मेरे पास साइनेक्स गेटर देन जीरो आपने इस इनक्वेशन को स्ब्सक्राइब प्रॉब्लम करना है तो सबसे पहले आपको क्या थिस DAY करना इसमें जिस कि इनक्वेशन को सोल करना सबसे पहले जोगा उसका पिरियेड आपको पता होना चाहिए sin x एक periodic function होता है जिसका period आपके पास 2 pi होता है अब उसने मेरे से answer कुछ है कि sin x greater than 0 sin x यानि कि positive है sin x जो positive होता है first और second coordinate में होता है यानि कि 0 से लेके pi तक जो-जो x मेरे पास 0 less than x less than pi होंगे तो वहाँ पर जो है मेरा sin x कैसा होगा positive होगा अब मुझे इस inequality का journal solution निकालना है journal solution करने के लिए आपको क्या करना है इसका 1 x find out कर लेना है उसके बाद आपने उसमें जो उसका period add कर देना है जैसे इसका period 2 pi है तो हम इसको generalize करने के लिए इसका 2 n pi इसका period consider करेंगे तो इस sin x greater than 0 का जो journal solution आएगा हुआ आएगा आपके पास 2 n pi less than x less than 2 n pi plus pi where n belong to set of integers तो यह इसका क्या आएगा यह इसका general solution आए देखे students inequality का जो भी answer आता है वो हमेशा interval की भूम में आएगा अब हम sin x का अगर graph simply का अगर graph हम consider करते हैं तो sin x का graph है जो वो इस तरिके से आपके पास बनता है तो हमने क्या करना है उसको एक interval में चेक करना है कि sin x है जो यहाँ पर कैसा है positive और यहाँ कैसा है negative उसके बाद फिर यहाँ पर कैसा हो जाएगा वो positive हो जाएगा और यह जो value आपके पास pi by 2, pi by 2 पर maximum value देता है sin x 1 और यह जो आपके पास है pi यह कहा है 0 मैंने एक interval consider किया 0 से pi में sin x कैसा है positive तो उसके बाद मैंने उसका जो है period add कर दिया तो यह इसका जो है general solution होगा sin x greater than 0 next problem पर move करते हैं यह थी मेरे पास problem sin x greater than 0 next problem पर move करते हैं second जो problem है वो आपके पास cos x greater than 0 cos x यानि कि positive होना था सबसे पहले मैं इसको coordinate system से देखता हूँ यह मेरे पास होता है minus pi by 2 this is pi by 2 cos x positive है तो यहाँ पर cos x मेरा कैसा आएगा positive आएगा यानि कि एक x management से consider किया है तो में जो क्या मिला minus pi by 2 less than x less than pi by 2 तो मुझे इसका general solution बढ़ाना तो इसमें इसका period add करते हैं cos x का period क्या होता है 2 pi तो general के लिए उसमें क्या add करते हैं 2 and 5 cos x greater than 0 का जो general solution आएगा वो आएगा आएगा आपके पास 2 and pi minus pi by 2 less than x less than 2 and pi plus pi by 2 where n belong to pi यानि कि शैट ओफ integer से जो वो मेरे पास आजाए अगर हम इसको simply graph से देखते हैं तो cos x का जो graph आपके पास वो इस तरिक्के से बंगता है तो मुझे cos x positive देखना तो इस quadrant में मैंने इसको consider किया यह 0 cos 0 पर maximum value देता हूँ 1 यह point आपके पास minus 5 by 2 और यह आपके पास 5 by 2 और मैंने उसको एक interval में consider किया कि cos x positive हो minus 5 by 2 जे 5 by 2 के बीच में उसके बाद उसमें जो है 2 and 5 आड़े करती है तो वो उसका क्या जाएगा general solution हो जाएगा तो आप इसे note कर सकते हैं साथ के साथ next question पर move करते हैं question number third है आपके पास आपने solve करना इसे को sin x greater than 1 by 2 sin x की जो value है तो हम इसको simply graph की जाए circular graph से इसको जल्दी solve करेंगे क्योंकि इससे काम करना थोड़ा ही जो हता है साइन एक्स greater than 1 by 2 तो साइन जो है 5 by 6 की जो value होते है वो 1 by 2 होते है यानि कि यह 5 by 6, sign 5 by 6 पर क्या value देगा 1 by 2 उसके बाद sign greater than 1 by 2 तो यह मिलेगा आपको first or second quadrant में यह आपके पास होता है पाई तो पाई-5 by 6 करेंगे तो यह बड़ा जो एंगल आएगा या आपके पास आएगा 5 5 by 6 तो मुझे sin x greater than 1 by 2 जाएगे तो सारे की सब्सक्राइगे जो value हो यहां पर मिलेंगे तो it means sin x greater than 1 by 2 4 5 by 6 less than x less than 5 5 by 6 तो मुझे इसका solution set निकलना है तो इसमें क्या करेंगे उसका period आएट करते हम तो इस question का solution set आएगा वो आएगा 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 आपके पास 2 and pi plus 5 by 6 कोमा 2 and pi plus 5 by 6 तो यह जो इन पर गोल की जानना आएगा तो आपका जो solution set है इस question का आपके पास यह हो जाएगा fourth question को move करते हम fourth question मेरे पास cos x greater than equal to minus 1 by 2 cos x की जो value है आपके पास minus 1 by 2 से greater होने चाहिए इसके लिए हमें solve करना यह बड़ी famous value आपके पास cos 2 pi by 3 यह यह cos 120 होता है तो इसकी जो value होती है वो आपके पास minus 1 by 2 होती है इसको solve करने के लिए हम क्या करेंगे यह आपके पास cos x greater than equal to क्या जी हमें minus 1 by 2 साहिए तो पहले इसको मैं simply graph माच अबर इसकी दो करताँ ओं पर यापके पास 1 by 2 होगा और यापके पास तो ये मेरे पास क्या है माइनस 1 by 2 ये वाज होगा मेरे पास ये होगा 5 by 2 और ये वाज परसन होगा ये होगा मेरे पास 3 by 2 ये वाज पॉइंट होगा मेरे पास माइनस 5 by 2 तो 2 by 3 आपके पास वो यहाँ पर होगा आपके पास ये वाज पॉइंट है ये वाला ये आपके पास माइनस 2 by 3 और 5 by 2 तो 2 by 3 ये 5 by 2 नाइनके उता ना तो 2 by 3 आपके पास यहाँ पर मेरे तो ये दो पॉइंट है ये आपके पास 2 by 3 मुझे क्या थी ये इसे greater than value मुझे consider करनी है तो cos x से जो greater than equal to minus 1 by 2 क्या होगा आपके पास यहाँ से होगा क्योंकि equal to है तो यहाँ से लेके ये जो graph बनेगा ये red जो दिखाई देगा आपको लिगर में ये जो graph है कि cos x greater than equal to किसका बनेगा 1 by 2 का बनेगा है तो q greater than equal to minus 1 by 2 हो चाहिए तो ये वड़ा जोगा आपके इतना तो मैंने एक portion में निकाल लिया इसको interval में minus 2 by 3 से लेगे परसके 2 by by 3 तो मैंने इसको दो रहा है soul गिया है तो मैंने एक x ऐसा निकाल लिया जहांपर cos x greater than equal to तो ये है तो minus 2 by by 3 less than x less than 2 by by 3 के विचा तो इसका solution set बनाना मेरेगा तो क्या solution set क्या बने जाएगा 2 and pi minus के 2 by by 3 less than equal to x less than equal to 2 and pi plus 2 by by 3 तो ये जो मेरे पास इसका जोगा solution set बन जाएगा ये इसको आप इंट्रोल की भूम में भी लिख सकते हैं तो ये आपके पास क्या बनेगा solution set है जो इसका वो consider हो जाएगा तो cos x greater than equal to minus 1 by 2 का solution set आपके पास ये बनेगा next question पर जलते हैं question no.5 10x less than minus 1 10x less than minus 1 की value हम solve करते हैं 10 pi by 4 की जो value होती है आपके पास वो होती है 1 और 10 3 pi by 4 की जो value होती है आपके पास minus 1 ये आपके पास 10 3 pi by 4 की जो value होती है इसकी value है less than minus 1 में लेस इटर करनी है तो इसका फ़रे graph रो करते हैं ये आपके पास 5 by 2 line है और नेक्स जो लाइन है आपके पास ये ले बिखते हैं ये आपके पास आएगा पाई तो इसका लोगर आप consider करते हैं और वो इस तरिक्के से करेंगे जो इसका फ़राश होगे कि उससा है लेकिन जो 10x function होता है जो इसका पीड होता है 10x का पीड होता हो आपके पास क्या होता है आपके पास होता है तो यहां पर जो वैल्यू रही है आपको पास हो रहेगी 3 5 by 4 3 5 by 4 पर जो वैल्यू रहेगी उसके बाद इसका 3 5 by 4 पर प्रिटिकल नाइन कंसिडर करते हैं कि यह वाला जो पर्शन है यह वाला जो सारा का सारा पर्शन है यह आपके पास क्या हैगा लेस देन क्या हैगा माइनस होना जाएगा तो एक इंट्रू प्लम ने किसीडर किया कि 3 5 by 4 से लेके लेस देन एक्स लेस देन पाई के भीच में 10x की वैल्यू है वो माइनस वन से कम है तो इसका जो जोनरल सोलुशन आएगा 10x का प्रिट अपाइगा एन पाई पलस 3 5 by 4 लेस देन एक्स लेस देन पाई पलस एन तो यह है जो इसका यापके पास जैनल सोलिशन आ रहा है आप इसको नोट कर सकते हैं प्रेसिंगों साथ की साथ एक्सका आप मैस्ट प्रेसल के म로 करते हूं प्रेसल को नोट करते हम अच्स नमर शीक साथ इस नमर शीक सारी क्या इफ एस if 2 sx 10 greater than equal to 0 and x belong to 0 selected to 5 then then the solution set for x x का जो मुझे solution set ने करता हूं तो आपके पास आपका sin x greater than equal to minus 1 by 2 sin x greater than equal to minus 1 by 2 यहाँ पर sin x का लेता है minus 1 sorry 1 यहाँ जो value होती है आपके पास क्या होती है minus 1 minus 1 by 2 है तो first second में तो sin positive होता है यहाँ तो आपके पास minus 1 by 2 यहाँ पर लेगा और यहाँ तक जो सारी के सारी वाज़ों है यहाँ आपके पास कितना होती है 0 5 by 6 और यहाँ पर आपके पास कितना होता 2 pi तो 2 pi से वापीस सबाए है तो यहाँ पर भी कैसा होगा यह greater than equal to minus 1 by 2 यह है मेरे पास 2 pi minus 5 by 6 करेंगे तो यह आएगा 11 by 6 यह 11 by 6 से लेके 2 pi यह 11 by 6 से लेके 2 pi यह पिर आपके पास होगा 11 by 6 less than equal to x less than equal to क्याएगा 2 pi आपके पास दो solution set गनेगा देरहोर x बिलॉंग करेगा close interval 0 to 7 by 6 union 11 by 6 to 2 यह पिरीस का दो यह पिर्ट से लेके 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 क्याएगा solution set हो जाएगा next question देखते हैं, question no. 7 if 2 cos x less than square root 3 and x belong करेगा minus 5 say 5 then the solution सेट मुझे निकालना है, तो इसी को थोड़ा सोग कर लेते हैं, तो आपके पास हाई का cos x less than square root 3 by 2 cos x की अज़वर root 3 by 2 से कम होनी चाहिए, तो इसको सोग करते हैं, root 3 by 2 less than root 3 by 2 root 3 by 2 यहां परोगा, तो 1st of 4th में साइन कैसा होता है, पोजेटिव और cos 5 by 6 kilo value होती हो, आपके पास क्या होती है, root 3 by 2 यहां पर मेरा cos x क्या होगा, लेस दन रूक 3 बाई 2 होगा आपके पास तो कुछ सा कुरस्ट ना है मेरे पास 5 by 6 से लेके 5 तक 5 by 6 से लेके 5 तक और क्या है मेरे पास अगर मैं इसको कुरस्ट बे करता हूँ तो माइनस 5 by 6 से लेके माइनस 5 तक तो जैसे करेगा solution set है solution set आपके पास आएगा actually करेगा 5 by 6 से 5 5 पर आपके पास आएगा close interval और 5 by 6 पर आएगा आपके पास open union union आपके पास यहाँ से minus 5 से minus 5 by 6 union माइनस 5 से लेके यह आपके पास यह है, solution set आ रहा है, मैंने इसको positive को इधर से considerate रह लिया, 5 by 6 से लेके 5 तर और इस वार पोजिशन को यहां से considerate लिया, minus 5 से लेके, minus 5 by 6 next question remove करते हम, question no. 8, question no. 8 may pass if, cos x minus sin x is greater than equal to 1 and 0 less than equal to x less than equal to 2 pi, then the solution set for x, option 1 may pass, 0 is a pi by 4 union 7 pi by 4 to 5, option B है, 3 pi by 2 to 7 pi by 4, union singleton 0, or C option 3 pi by 2 to 2 pi, union singleton 0, or D option none of this. इस question को हम सोड़ करते हैं, देखिए मारे पास क्या given है, cos x minus sin x greater than equal to 1, तो यह उस टाइप का पैसन है, a cos x plus b sin x, तो इस सिकार करते हैं, पोस x को पोपिशेंट होगता है, और sin x से को पोपिशें, cos x का 1 का स्केर 1, minus 1 का स्केर 1, और root नहीं है, root 2, root 2 से divide करते हैं, तो यह आइगा 1 by root 2, cos x minus 1 by 2 sin x greater than equal to 1 by root 2, तो यह आइगा 5 by 4 cos x, minus sin 5 by 4 sin x greater than equal to 1 by root 2, तो यह मेरी पास्टी जाएगा cos of a plus b गा, क्या उस a plus b का अप्त, cos a equals b minus sin x and b, तो यह बना जाएगा cos x plus 5 by 4, cos, greater than equal to 1 by square root 2, तो cos x की value में जाएगा, 1 by root 2 से greater चाहिए, तो cos 5 by 4 क्या होता है, 1 by root 2, cos 5 by 4, तो यहाँ पर अप्त पास क्या होता है, minus 5 by 4, से greater चाहिए पर value, यहाँ पर सारी value से greater आएगा, हमारा जो x 7 minus 5 by 4 less than equal to x, की जाएगा क्या चाहिए, x plus 5 by 4 less than equal to 5 by 4, तो अगा तो अगाँ, पर तो अगार, की इड दो आएगार, चैक अटरोल के लेशदिन, and the general solution is and general solution is 2 and pi. 2 and pi अदिकर देंगे ना कोश का परिया अखके बास 2 pi होता. less than equal to x plus pi by 4 less than equal to 2 and pi plus pi by 4. This implies minus pi by 4 minus pi by 4 is to minus pi by 2. So, I got 2 and pi minus pi by 2 less than equal to x less than equal to 2 and pi. अगर मैं इसमें n को 0 बुफ करता हूं, तो मेरे पास आएगा minus pi by 2 less than equal to x less than equal to 0. और अगर मैं n is equal to 1 लेता हूं, तो मेरे पास आएगा n is equal to 1 लेते हैं तो 2 pi minus 3 pi by 2 less than equal to x less than equal to x less than equal to x less than than equal to 2 pi. 9 is equal to 2 लेते हैं, 2 पे आएगा कि आजा आएगा 4 pi, तो यह आएगा 7 pi by 2 less than equal to x less than equal to 4 pi. तो यह आएगा अगर मेरे पास general आएगे, तो मुझे answer अपना select करने अपने option से, तो मेरे पास है 3 pi by 2 less than equal to x less than 2 pi. और एक मेरे पास क्या था है n is equal to 0, n is equal to 1 और एक value n is equal to 2. तो यह इस कानिसर है मेरे पास हो, आपके पास आएगा 3 pi by 2 से 2 pi. और n is equal to 0 के 20 का solution है. तो आपके पास यह आएगा option c, option c is a factor. यह आपके पास इसका answer हो जाएगा. तो बड़ी simply तरिक्के से आपको दो इसको solve करना है. next question करता है किजी type का, question number 9, question number 9 है मेरे पास 10 square x minus scale 3 plus 1 10 x minus scale 3 less than 0. इसको मुझे solve करना. तो इसके factor बना लगते हैं, बबाब इसके factor नाएगे, तो यह आएगा 10 x minus square root 3. 10 to me 10 x minus 1 less than 0. In equality में हमने किया था, तो जब आपके पास x minus 1 x minus 1 3 less than 0 आता है, तो x बिलों करता है, चोटे root से बड़े root तक, यानि कि x बिलों करेगा 1 to 3, तो यहाँ पर आपके पास 10 x है, वो बिलों करेगा 1 से लेके root 3 तक. यानि कि जब हमने solve किया तो आपने पास 2 value आए, 10 x की value आपके पास 1 होगी, और यह आपके पास क्राएगी, और root 3 आएगी. इक इस बिलों करते हैं, अगर इस बिलों करके solve करते हैं, तो क्या आता 1 और, square root 3 आता आपके पास, अब देखें इसको जहां जो solve करते हैं, इसका solution set निकालते हैं, 1 का उता आपके पास, जब आपके पास 5 by 4, 10 by by 4 की वाल्यों 1 होती है, यह जो लाहिन आपके पास, यह रिप्रेजेंट करेगी, आपके पास 10 x is equal to 1, 10 by by 6 के उता square root 3, तो आपके पास 5 by 6 होगा, तो आपके पास की रिप्ते से जाए, यह होगा आपके पास 5 by 6 के दिये, और यह होगा, आपके पास 5 by 4. तो देंकि बीच का सॉल्सिं साईगे, तो इसका दो, पीच का सॉलेसिन बनाएगा आपके पास, जापके पास यह पास, यह आपके सॉलीशन अपर के दो देखें यह क्या पाई बाई बाई फॉर डेश इस पाई भाई जिक्स इस पाई बाई फॉर से लगए पाई भाई थी के बीच में लाई करता है तो इसका तो जर्वल सुलिशन आएगा आपके पास हो आएगा n5 पलस 5y हो less than x less than n5 पलस 5y या उसको interval form में लिखना सुलिशन साथ पत्व आदा आएगा n5 पलस 5y4 n5 पलस 5y3 आदा आएगा वेर n के लोंग करेगा z यह जो आप कैन हो बेलोंग करेगा देखें हमेने n के जोए integral multiple नहीं है क्योंकि जब आप अगर आप n यूंड लेंगे अगा यूंड करेंगे तो आप जाएएगे फ्रसक्राइग करेंगे अगर आप न को ओड गंसिडर तो आप चले जाएंगे इसमें थर्ड गॉर्ट्र ने इसको इंटेगर मुल्टीकम हे लिग दिया क्योंकि ए निवन लेते हैं तो यहां पर यहां आप जाहें और अग्र आप अधर था गॉर्ट्र गॉर्ट्र पे चले जाएंगे बड़े ही simply trickages को solve करने की कोशिश की है next question पर हम हो गरते हम question number 10 है question number 10 है कि find the number of solutions find the number of solutions आपने जो इसके number of solutions निकालने है क्या होंगे number of solutions निकालने है क्या होंगे number of solutions निकालने है आपने cos x is equal to mode 1 plus sin x 0 less than equal to x less than equal to 3 इसके जो बीच के जो solution में जुझे वो consider करने है कि वो solution में जो वो क्या है इसके solution में जो मुझे consider करने क्या है 0 से 3 pi की बात सब्सक्राइब तो 0 से 3 pi के बीच में जो solution लेंगे तो it means क्या होगा फ़्दल कि 0 से लेके 2 pi एक complete सब्सक्राइब आपको और प्लस 2 pi जो लेके pi कर यहां तक फिराएब यहां तक आपका ज़वर 5 हो जाएगा तो लेके कैस cos x जिएकल तो 1 plus sin x जो सुझे प्लस जो मुझे एक जो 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 लेका ना जो पता है कि जो इसकी राइब साद 1 plus sin x की mode value यह आपको छिए आपको गा गा होगा 0 x की तो मैं तो मैं इसको simply लेक सकता हूं cos x जिएकल 1 plus sin x जो कि mode x जएकल 0 और तो मूद x का में नहीं क्या होता? x, cos x is equal to 1 plus sin x आएगा, for all x के लिए, this implies, यह बन जाएगा, मेरे पास cos x minus sin x is equal to, उसके बाद इसमें हम क्या करेंगे, जाचे दिख़ देर पहले कसम किया था, इसको दो है, 1 by root 2 छे दो नो तरब डिवाइड कर लेंगे, तो 1 by root 2 यहां करेंगे, 1 by root 2 वीगर करेंगे, तो 1 by root 2 यहां करेंगे, तो 1 by root 2 यहां करेंगे, तो यह मारे पास बराद यहां स्वार्गुला है, यह बन जाएगा, cos x plus 5 by 4 is equal to cos 5 by 4, एक निक जाएगा, cos x is equal to cos alpha है, यहां से आएगा मेरे पास x, cos x is equal to cos alpha, and x is equal to 2 and 5 plus minus alpha, 2 and 5 plus minus 5 by 4, तो जो जब आप इसको solve करते हैं, तो आपके पास आएगा, x की 2 value आएगी, x is equal to 2 and 5, और दूसरी value आएगी, आपके पास 2 and 5 minus 5 by 2, यह x की 2 value आएगी, लेगे मिले x की वह value चाहिए, जो 0 less than equal to x less than equal to 3 by के जो बीच आएगी, अब क्या करेंगे, x is equal to अपने पास जो है यह value आएगी है, where information क्या गिवान है, where 0 less than equal to x less than equal to 3 by, तो x की value क्या है, जो 0 ले सकते हैं, दूसरी value जो हम ले सकते हैं, यहाँ पर है, and को अगर 1 लेते हैं, तो 3 by 2 region के बीच में लाई करेगा, और 2 by लेते हैं, and को अगर 1 लेते हैं, तो 2 by लेते हैं, यह आपके पास only solution आएगे, तो पीचिं को लाए, 0 से 3 by के बीच में जो मुझे solution में रावन हैं, तो उसके बीच में जो finite solution आएगे, number of solutions are 3, तो उसके जो बीच में है तो, वो number of solutions हैं, वो अपके पने आजाएँगे, 3 आजाएँगे, तो यह trigonometric quality के पूस problems थी मैंने solve किये हो, उसके बाद next जो इस अलग problem होंगे, वो next video में आपको जो provide करवारे जाएँगे, अब institute problems को करके, उसके बाद जो भी आपके बास assignment है, आप उसके जो अपने practice कह सकते हैं, आगे की video के लिए जो है next video में जो सारी problems हो, लो कनल सिट ती जजावे, जो से बादे गिसान,